स्टूडेंट यहाँ पे हम लोग देखेंगे पेज 176, ठीक है। तो पेज 176 में यहाँ पे क्या दिया है, सतीश का स्टोरी, ठीक है। सतीश का यहाँ पे हम लोग स्टोरी पढ़ेंगे। तो सतीश का स्टोरी में क्या बोला गया कि Satish is a 13 year old boy, वो एक 13 साल का एक बच्चा है, ठीक है। His father had taken a loan for farming. तो फार्मिंग करने के लिए सतीश का पिताजी जो है, फादर जो है, उसने क्या लिया था, एक लोन लिया था। लोन मतलब उधार लिया था, कहीं से भी या किसी से भी उसने उधार लिया था। But the crops failed, but उसका क्रॉप्स जो वो खेती बाड़ी करता था वो फेल्ड हो गया था, ठीक है, उतना खेती बाड़ी अच्छा नहीं हुआ उसका। Now Satish mother has to pay rupees five thousand every month for the loan. अब देखो सतीश का फादर ने जो लोन लिया था, ठीक है, जो उधार लिया था, उसके कारण उसका माँ क्या कर रहा है, हर महीना पाँच हज़ार रुपया देना पड़ रहा है, जहाँ से या जि-, जिससे भी उसने लोन लिया था। एवरी मंथ उसने कितना लोन लिया है, लोन कितना लि-, उसने लोन कितना लिया है हर मंथ, हर मंथ लोन लेने के कारण उसे पाँच हज़ार रुपया देना पड़ रहा है एवरी मंथ, ठीक है, एवरी मंथ, ठीक है, एवरी मंथ उसे पाँच हज़ार रुपया देना पड़ रहा है। सतीश स्टार्टेड वर्किंग, ठीक है। अब सतीश ने क्या किया, काम करना शुरू किया। He looked after 17 goats of the village. उसने क्या किया, 17 जो आपका गोट्स होता है वो गोट्स को देखभाल करता था, ठीक है। उसने काम करना शुरू कर दिया, 17 गोट्स को उसने देखभाल करना शुरू किया। He earns 1 rupee every day for 1 goat. तो एक गोट के लिए उसे 1 रुपया मिलता था हर रोज़, ठीक है। तो इतना तो हमें समझ में आ रहा है कि अगर 1 रुपया मिलता है एक गोट के लिए तो 17 गोट देखने के लिए 17 रुपये मिलेगा हर रोज़। सो हम लोग लिख सकते हैं for 1 goat, for 1 goat कितना मिलता है, 1 रुपी, 1 रुपी मिलता है, 1 रुपया मिलता है, ठीक है, एवरी डे, एवरी डे। तो 1 गोट, तो फॉर 17 गोट, 17 के लिए कितना होगा, 17 इंटू 1, ठीक है, 17 रुपये मिलेगा एवरी डे, ठीक है। ये हमें यहाँ से हम लोग को ये पता चल गया कि every day he earns every day one, every day 1 rupee for 1 goat. एक गोट देखने के लिए 1 रुपये मिलता है, तो वो 17 गोट देख रहा था, यहाँ पे देखो 17 गोट, ठीक है। तो 17 गोट देखने के लिए उसे 17 रुपये मिलेगा, हर रोज़ उसे 17 रुपये मिलेगा। How much will he earn in 1 month, एक महीना में उसे कितना मिलेगा। तो एक दिन में कितना उसका हो रहा है, 17 रुपया। तो एक महीना में कितना होगा, एक महीना मीन्स 30 डेज, तो 30 डेज के लिए कितना होगा, फॉर 1 डेज, फॉर वन डेज, एक दिन के लिए, for one days, for one day he earn, कितना मिलता है उसे, ही अर्न रुपीज़ सेवनटीन। तो थर्टी डेज मतलब एक महीने के लिए कितना, कितना होगा उसका, रुपीज़ सेवनटीन इंटू थर्टी, ठीक है, रफ कर लेते हैं यहाँ पे, seventeen into thirty, zero zero twenty one carry two, three one three plus two five, तो फाइव वन जीरो। तो वो एक महीने में कितना कमाएगा, पाँच सौ दस रुपया, ठीक है। ये है क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्वेश्चन का, ठीक है, सतीश स्टोरी का, how much will he earn in one month, एक महीने में कितना कमाएगा, तो एक, एक महीने में वो पाँच सौ दस रुपया कमा रहा है। Does he earn enough to help pay the loan every month, क्या वो काफ़ी रुपया कमा लेता है उसका लोन पे करने के लिए? नहीं, क्योंकि उसका माँ, उसको, उसका माँ को कितना रुपया देना पड़ता है हर मंथ, पाँच हज़ार, और वो कितना कमा रहा है, पाँच सौ दस रुपया, तो वो इनफ पैसा वो नहीं कमा पा रहा है, ठीक है, तो वो इनफ पैसा वो नहीं, नहीं कमा पा रहा है अपना लोन को रीपे करने के लिए। How much will he earn in one year, एक साल में वो कितना कमाएगा। तो एक महीना के लिए अगर पाँच सौ दस रुपया है तो बारह महीने के लिए कितना होगा, ठीक है। फॉर वन मंथ हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं, for one month, for one month, one month he earn कितना का कमाता है, ही अर्न, ही अर्न कितना कमाता है, पाँच सौ दस, पाँच सौ दस रुपया, ठीक है। फॉर ट्वेल्व मंथ के लिए कितना होगा, पाँच सौ दस इंटू ट्वेल्व, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे रफ कर लेते हैं, पाँच सौ दस इंटू ट्वेल्व से zero two ten zero one five, तो कितना हो रहा है, जीरो टू वन सिक्स। तो वो एक साल में कितना कमा रहा है, only six thousand one hundred twenty, ठीक है। तो एक साल में वो इतना कमा रहा है। ये हो गया आपका सतीश का स्टोरी। अब आते हैं हम लोग कमलाबाई का स्टोरी में, ठीक है। तो देखो कमलाबाई का स्टोरी में क्या दिया है, to help farmer state government give cows. तो फार्मर जो आपका खेतीबाड़ी करते हैं, ठीक है, उनके लिए स्टेट गवर्नमेंट मतलब सरकार ने क्या क्या कर रहा है, काउ मतलब गाय दे रहा है, ठीक है, काउज दे रहा है उसको। Kamlabai Gudde also got a cow, तो कमलाबाई गुड्डे जो है उसने भी एक गाय खरीदा है। The cost of the cow was rupees seventeen thousand five hundred. तो जो, जो काउ का जो आपका कॉस्ट है, जो उसका जो दाम है, कितना दाम है, the cost of the cow कितना है, सत्रह हज़ार पाँच सौ, seventeen thousand five hundred. She had to pay rupees five thousand five hundred. उन सत्रह हज़ार पाँच सौ कितना था उस काउ का दाम था आपका सत्रह हज़ार पाँच सौ, ठीक है।
पर उसने कितना दिया था, कमलाबाई ने कितना दिया था, पाँच हज़ार पाँच सौ। And the government spend the rest of the money, और बाकी पैसा कितना दिया, बाकी पैसा दिया आपका गवर्नमेंट ने, ठीक है। आप क्या बोल रहा है देखो, how much did the government spend on the cow, government ने कितना पैसा दिया था। तो हमने, हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं कि टोटल कॉस्ट कितना है काउ का, टोटल, अच्छा यहाँ पे करते हैं, टोटल कॉस्ट आपका कितना है, rupees seventeen thousand five hundred, ठीक है। टोटल कॉस्ट कितना है काउ का, टोटल कॉस्ट, उनमें से कमलाबाई कितना दिया है, कमलाबाई कितना दिया है, rupees five thousand five hundred. तो बाकी पैसा कितना दिया गवर्नमेंट ने, तो गवर्नमेंट कितना दिया, यहाँ से माइनस कर देंगे सत्रह हज़ार पाँच सौ और पाँच हज़ार पाँच सौ, तो zero zero five five zero, ठीक है। सेवन माइनस टू कितना होता है, टू, सेवन माइनस फाइव कितना होता है, टू, और ये वन। तो बाकी ये जो बारह हज़ार है, देखो एक काऊ का कितना, एक काऊ का भाव कितना है, सत्रह हज़ार पाँच सौ, उनमें से कमलाबाई कितना दिया है, पाँच हज़ार पाँच सौ, तो बाकी पैसा कितने दिया, बाकी पैसा आपका किसने दिया, गवर्नमेंट ने दिया। तो गवर्नमेंट ने कितना दिया, तो गवर्नमेंट ने आपका कितना दिया, बारह हज़ार, ठीक है। तो माइनस करके हमने यहाँ पे देख लिया कि गवर्नमेंट कितना दे रहा है, गवर्नमेंट दे रहा है आपका बारह हज़ार, ठीक है, बारह हज़ार दे रहा है। If nine people from the village got cows, how much did the government spend in all, ठीक है। अब सिर्फ कमलाबाई नहीं है, ट्वेल्व पीपल्स है वहाँ पे, तो एक के लिए गवर्नमेंट कितना दे रहा है, for one, for one, for one people और फॉर वन पर्सन गवर्नमेंट कितना दे रहा है, गवर्नमेंट गिव ट्वेल्व थाउजेंड, ठीक है। गवर्नमेंट कितना दे रहा है, बारह हज़ार रुपया दे रहा है, ठीक है, फॉर वन, एक जन के लिए। तो फॉर नाइन पीपल गवर्नमेंट कितना देगा, ट्वेल्व थाउजेंड, नौ से गुना कर देंगे, ट्वेल्व थाउजेंड इंटू नाइन। आप यहाँ पे रफ, रफ करके हम लोग देख सकते हैं, nine zero zero nine zero zero nine zero zero nine two जो एटीन कैरी वन, नाइन वन जो नाइन प्लस वन टेन, ठीक है। तो बारह नौ आदमी के लिए वो कितना दे रहा है, one zero eight triple zero, मतलब एक लाख आठ हज़ार, ठीक है। तो एक कमलाबाई के लिए उसने कितना दिया था, बारह हज़ार दिया था, ठीक है। उस गांव में नौ आदमी हैं जो काऊ खरीदना चाहते हैं, तो नौ आदमी के लिए कितना देगा, ये बारह हज़ार से हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना होगा, one zero eight triple zero. अब देखो क्या बोल रहा है, but Kamlabai was not happy, Kamlabai खुश नहीं है। She had to spend eighty five, uh, every day on the cow. तो जो काऊ उसने खरीदा है उस काऊ के को देखभाल करने के लिए उसका पचासी रुपया मतलब एट्टी फाइव हर रोज़ उसका खर्चा हो जाता है।
She made some money by selling the milk. तो कुछ पैसा उसका आता है, ठीक है, वहाँ से जो दूध मिलता है, काऊ से जो दूध मिलता है वहाँ से उसको बेच के उसको कुछ पैसा भी आता है, पर उसको 85 मतलब पचासी रुपया हर रोज़ उसका खर्चा हो जाता है, ठीक है। But still she wanted to sell the cow, but फिर भी वो उसको बेचना चाहता है, ठीक है। If Kamlabai spend 85 a day, find out how much she will spend in one month. तो देखो कमलाबाई जो काऊ, उसने जो काऊ खरीदा था, ठीक है, तो काऊ के लिए उसका जो गाय उसने खरीदा उसके लिए हर रोज़ उसको कितना पैसा खर्चा होता है, 85, पचासी रुपया उसका खर्चा हो जाता है। यहाँ पे क्वेश्चन में क्या बोला है कि एक महीना में उसका कितना खर्च, एक दिन में अगर पचासी रुपया खर्चा होता है तो फॉर वन मंथ उसका एक महीने के लिए उसका कितना खर्चा होगा। तो हम लोग इसको रफ में करके देख सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे रफ में करके देख सकते हैं। For one month Kamlabai, Kamlabai spend, Kamlabai कितना खर्चा कर रहा है, Kamlabai for one day, for one, for one day she spend कितना खर्चा हो रहा है, she spends कितना खर्चा कर रहा है वो, एट्टी फाइव रुपया, एट्टी फाइव रुपीज़, ठीक है। तो एक महीना के लिए मतलब थर्टी, एक महीना मतलब थर्टी डे, तो थर्टी डेज के लिए, फॉर थर्टी डेज के लिए कितना होगा, रुपीज़ एट्टी फाइव इंटू थर्टी, ठीक है। रफ कर लेते हैं यहाँ पे, eighty five into thirty, zero zero fifteen carry one, twenty four plus one twenty five, ठीक है, जीरो फाइव फाइव टू। तो यहाँ पे कितना हो रहा है, कितना खर्चा हो रहा है, टू डबल फाइव जीरो, मतलब दो हज़ार पाँच सौ पचास रुपये, two thousand five hundred fifty. उसका अगर हर रोज़ अगर पचासी रुपया खर्चा होता है तो एक महीना में उसका कितना खर्चा होगा, दो हज़ार पाँच सौ पचास, ठीक है। ये वाला आपका होमवर्क रहेगा। The cow give eight litre of milk every day, how much will it give in one month. अगर आठ लीटर दूध देता है हर रोज़ वो काउ अगर आठ लीटर दूध देता है तो एक महीना में वो कितना दूध देगा, ठीक है। ये आपके लिए होमवर्क रहेगा, वेरी इजी, ठीक है। एक दिन में आठ लीटर देता है दूध तो तीस दिन के लिए कितना देगा, ये मल्टीप्लाई कर देंगे एट इंटू थर्टी, ठीक है। ये आप लोग करोगे, होमवर्क है। तो ये हो गया पेज आपका, ये हो गया आपका पेज 176, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो हम लोग पेज 177 को डिस्कस करेंगे, ठीक है। Thank you.